हेलो मूवीज लवर्स, आप देख रहे हैं Moviesbio. आज मैं आपको तीन ऐसी मूवीज बताऊंगा जिसमें आपको एक्शन के साथ साथ फैंटेसी का मजा भी मिलेगा। वीडियो में कुछ भी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं एक्शन फैंटेसी मूवीज के नाम। पहली मूवी का नाम है अवतार the last Airbender, जो 2010 में आई थी। मूवी की कहानी एक लड़के पर बेस है जिसका नाम आंग होता है। कहानी की शुरुआत में दिखाया जाता है कि दो भाई बहन खाने की तलाश कर रहे होते हैं, जहाँ पर उन्हें बर्फ में एक रोशनी निकलती हुई दिखती है और उसमें से उन्हें एक लड़का मिलता है जो कि एक एयरबेंडर होता है। एयरबेंडर वे होते हैं जो हवा, पानी, आग और जमीन की शक्तियों को कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे ही उस लड़के को होश आता है, वे दोनों भाई बहन उसे अपने कबीले ले आते हैं, जहाँ पर अग्नि देश के राजा का बेटा आंग को बंदी बना लेता है और उसे जहाज पर ले जाता है ताकि वे राजा के सामने आंग को पेश कर सके और अपने आप को साबित कर सके। लेकिन आंग वहां से भाग जाता है। जैसे जैसे ये कहानी आगे बढ़ती है, वे दोनों भाई बहन आंग को ये बताते हैं कि आंग सौ सालों से बर्फ में दफन है और इन सौ सालों में अग्नि देश ने सभी राज्यों को तबाह कर दिया। क्या आंग अपनी शक्तियों से अग्नि देश को रोक पाएगा या नहीं, इसके लिए आपको ये मूवी देखनी होगी। दूसरी मूवी का नाम है मुलान, जो 2020 में आई थी। मूवी की कहानी एक लड़की पर बेस है जिसका नाम मुलान होता है। कहानी की शुरुआत में दिखाया जाता है कि बोरी खान नाम का एक व्यक्ति सभी छावनियों पर हमला कर कर उन पर कब्जा करता जा रहा था, जिसके बाद चीन के राजा एक फरमान सुनाते हैं जिसमें यह लिखा होता है कि बोरी खान से लड़ने के लिए सेना में भर्ती होगी, जिसमें हर एक घर से एक आदमी को सेना में भर्ती होना होगा। लेकिन मुलान के घर में उसके पिता के अलावा और कोई भी आदमी नहीं होता है। जिसके बाद मुलान के पिता इस भर्ती के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन मुलान के पिता का एक पैर सही नहीं होता है, जिसके कारण सभी लोग मुलान के पिता का मजाक उड़ाते हैं। जिसके बाद मुलान भी यही चाहती थी कि वह सेना में भर्ती होकर बोरी खान के खिलाफ जंग में हिस्सा ले, लेकिन सेना में लड़कियों का जाना मना था। जैसे जैसे ये कहानी आगे बढ़ती है, मुलान झूठ बोलकर सेना में भर्ती हो जाती है। मुलान को सेना में किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, इसके लिए आपको ये मूवी देखनी होगी। तीसरी मूवी का नाम है डंजन्स एंड ड्रैगन्स, जो 2023 में आई थी। मूवी की कहानी चार लोगों पर बेस है जिनका नाम डेरिक, एडगिंस, होल्गा और साइमन होता है। कहानी की शुरुआत में दिखाया जाता है कि ये चारों लोग एक आइलैंड पर चोरी करने के लिए जाते हैं, जहां पर एक ऐसा टेबलेट होता है जिससे कि मरे हुए लोगों को जिंदा किया जा सकता है। इसलिए एडगिंस अपनी मरी हुई बीवी को जिंदा करने के लिए उस टेबलेट को चुराने की सोचता है, लेकिन जैसे ही वे चोरी करने जाते हैं, उनका साथी जो कि एक जादूगरनी को लाया था, वह उन्हें फंसा देती है, जिससे कि उन्हें दो साल की जेल हो जाती है। लेकिन वे जेल से भाग जाते हैं, जिसके बाद एडगिंस अपनी बेटी को ढूंढने जाता है, लेकिन फोर्ज जिसने उन्हें धोखा दिया था, वह एडगिंस की बेटी को ये झूठ बोलता है कि उसके पिता ने उसे छोड़ दिया है। जिसके बाद फोर्ज एडगिंस को बताता है कि उस जादूगरनी ने पुराने राजा को बीमार कर दिया है, फोर्ज अब इस राज्य का राजा बन गया है। जैसे जैसे ये कहानी आगे बढ़ती है, वह जादूगरनी पूरे शहर को एक ज़ॉम्बी में बदलना चाहती है। क्या वह जादूगरनी ऐसा कर पाएगी या नहीं, इसके लिए आपको ये मूवी देखनी होगी।